Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? गाइस आजकल ना रेने की ये ऑयल पुलिंग स्टिक बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है। कहा जाता है कि इसको लगाने के बाद आपकी स्किन बिल्कुल मैटिफाइंग हो जाती है। आप इसे एज अ प्राइमर भी यूज़ कर सकते हो और मेकअप के बाद भी यूज़ कर सकते हो। जैसे समटाइम्स मेकअप के बाद हमारी नोज़ काफ़ी ऑयली लगती है, फॉरहेड ऑयली लगता है, तो वहाँ पर आप इस स्टिक का यूज़ कर सकते हो। तो ये आजकल का बहुत ही ज़्यादा वायरल प्रोडक्ट है। इससे पहले रेने का ये जो बॉलीवुड फिल्टर वाला फेस प्राइमर किस किस ने इसको अभी तक यूज़ कर लिया मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि ये सच में बहुत अच्छा काम करता है। जैसा इसका नाम है ना बॉलीवुड फिल्टर, ये एकदम फिल्टर की तरह आपकी स्किन पे लगता है, ऐसा लगता है आपने कोई फ़िल्टर लगा लिया है। सच में ये ऐसा ही काम करता है। वैसे मैंने इस पर डिटेल वीडियो तो नहीं बनाई थी, एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी, तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बता देती हूँ कि ये सच में बहुत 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 ही अच्छा काम करता है। अगर आपकी स्किन को आपको ना बिल्कुल ऐसा दिखाना है, जैसे अपनी फाइन लाइंस को भी ब्लर दिखाना है, जो पोर्स हैं उनको भी ब्लर दिखाना है, तो एक ब्लरिंग इफ़ेक्ट, एक मैटिफाइंग सा इफ़ेक्ट चाहिए, तो ये वाला प्राइमर बहुत अच्छा है। आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो। इसका शॉर्ट वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि ये प्राइमर कैसा है। फिलहाल आज की इस वीडियो में तो मैं बात करने वाली हूँ इस ऑयल पुलिंग स्टिक के बारे में। जैसे ही मैंने इसके बारे में इतना ज़्यादा सुना, मैंने फटाक से इसको ऑर्डर किया और इसको ट्राई भी कर लिया। और आप मानोगे नहीं गाइज, इसके जो रिजल्ट्स हैं अमेजिंग, इतने अच्छे इसके रिजल्ट्स आए हैं। मैंने मतलब ये मुझे कल रिसीव हुई तो मुझे उसी टाइम लगा कि मैं इसको ट्राई करूं, तो मैंने इसे ट्राई किया, मुझे बहुत बहुत ही पसंद आई ये स्टिक। आज की इस वीडियो में जो भी अगर आपको कंफ्यूजन होगी ना इस स्टिक के बारे में कि ये कैसा काम करेगी, वो सारी क्लियर हो जाएगी, क्योंकि अपनी तरफ से जितने अच्छे से मैं इसकी डिटेलिंग आपको क्लियर कर पाऊंगी वो ज़रूर करूंगी। अब यहाँ बैठे इतनी दूर से स्टिक लगाऊंगी आपको क्लियर नहीं हो पाएगा, तो मैं बहुत ही क्लोज़अप से आपको दिखाऊंगी कि ये स्टिक कैसा काम कर रही है। इसके लिए पहले आप इसकी डिटेलिंग देख लो, फिर मैं आपको इसको अप्लाई करके दिखाऊंगी और रिजल्ट्स कैसे आए वो आप खुद ही डिसाइड करना।
ये है Renee Sucker oil pulling stick. 399 rupees इसका एमआरपी है एंड जो क्वांटिटी आपको मिलेगी ना वो मिलेगी सिर्फ पाँच ग्राम की। फाइव ग्राम की क्वांटिटी मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा कम लगी मुझे, आ, लेकिन ये थोड़ा सा ही लगता है तो काफ़ी लंबे टाइम चल जाएगा। ये इस तरीके की ना रोल ऑन स्टिक में आता है, जिससे ना बहुत ही ईजी एंड कन्वीनियंट है, आप इसे कहीं भी ले जा सकते हो, ट्रैवल फ्रेंडली है। ये क्या करता है, रिड्यूस करता है जो भी एक्सेस ऑयल एंड शाइन होती है ना हमारे फेस पे, ये उसको ना एकदम से मैटिफाइंग कर देता है। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ आप लोगों को दिखाने की, अगर I hope आपको क्लियर हो जाए अच्छे से। यहाँ पर आप देखो मेरे हाथ पे जो शाइन थी इसको लगाने के बाद ना वो शाइन नहीं रही। तो बेसिकली ये काम क्या कर रहा है, ये काम करता है जो भी एक्सेस शाइन ऑयल हमारी फेस पे आता है ये उसको कम कर देता है। This stick specially formulated stick with argan oil and cocoa butter mattifies your skin, leaving it fresh and free from excess sebum. यहाँ पर आप देखो मेरी स्किन पे आपको काफ़ी ऑयल नज़र आ रहा होगा क्योंकि मैं जस्ट अभी अभी अपने किचन से निकली थी और मेरी स्किन काफ़ी ऑयली ऑयली सी हो रही थी। और अभी मैं विंडो के पास बिल्कुल डे लाइट में आपको दिखाना चाह रही हूँ। I hope आपको क्लियर हो पा रहा होगा। देखो मेरी नोज़ पे कितना शाइन था, जो ब्रिज ऑफ द नोज़ होता है, मैंने जैसे ही वहाँ पे स्टिक लगाई ना तो वहाँ पे एकदम से जो शाइन थी वो एकदम से वहाँ पे स्किन मैट हो गई है मेरी, और एकदम ना वेलवेटी टेक्सचर सा हो जाता है। सो, आपको करना क्या है, आप ना मेकअप से पहले इसको लगाओगे तो बहुत ही अच्छा बेस भी क्रिएट हो जाएगा और जो एक्सेस ऑयल निकलता है ना हमारी स्किन से तो वो प्रोडक्शन भी कम हो जाएगा। Oily skin वालों को तो ये स्टिक ज़रूर ट्राई करने चाहिए। समटाइम्स कुछ चीज़ें, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कैमरा कैप्चर नहीं कर पाता उतने अच्छे से। मैं फील कर पा रही हूँ कि ये जो भी एक्सेस शाइन है मेरे फेस पे, I hope आपको क्लियर हो पा रहा होगा, वो कम हो रही है। एंड मैंने इसे यूज़ कर लिया है काफ़ी टाइम, तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी बिफोर मेकअप। आफ्टर मेकअप, मेकअप के बाद कई बार होता है ना हमारी स्किन पे कहीं ना कहीं कुछ एक्सेस ऑयल आता है, जिसके लिए हम क्या करते हैं, बार बार टचअप करते हैं या ब्लोटिंग पेपर साथ में रखते हैं उस ऑयल को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो अब आपको उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इस स्टिक को बस उतनी जगह पे जहाँ भी आपको एक्सेस ऑयल आ रहा है ना वहाँ पर आपको इस स्टिक को लगा देना है। तो अभी तो बिफोर मेकअप मेकअप आपने देखा, अब आफ्टर मेकअप यहाँ पर मैंने काफ़ी सारा काम किया, इंट्रो वगैरह बनाया, तो थोड़ा ऑयल आ गया था मेरे फेस पे, तो मैंने कहा चलो मेकअप के ऊपर भी अप्लाई करते हैं। तो जब मैंने इसको मेकअप के ऊपर अप्लाई किया तो बिल्कुल भी मेकअप नहीं हटा। आपको वैसे भी इसे बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, एकदम ना रगड़ना नहीं है, हल्के हल्के हाथों से इसको लगाना है। तो जब मैं अपने मेकअप के ऊपर भी इसको लगा रही थी तो बिल्कुल जैसे बेस होता है ना, फाउंडेशन हट जाएगा या कुछ ऐसा कुछ नहीं हुआ। यहाँ पर देखो फॉरहेड पे कितनी शाइन है। शाइन क्या है, ये एक तरीके से ऑयल होता है, जब आप गर्मी में होते हो आपके फेस पे ऑयल आ जाता है। सो ये क्या कर रहा है, एकदम से उस ऑयल को, उस शाइन को कम कर दे रहा है, स्किन को बिल्कुल मैट कर दे रहा है, आपके फेस को बिल्कुल सेल्फी रेडी कर देगा। सो आप इसे अपने पर्स में आसानी से रख सकते हो, जहाँ भी ज़रूरत है टचअप कर सकते हो। सो मेरे हिसाब से स्टिक मुझे बहुत पसंद आई है, आप डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
सो गाइज़, कैसी लगी आपको ये ऑयल पुलिंग स्टिक? मुझे तो बहुत ही पसंद आई है और मुझे ऐसा लगता है कि सबके पास एक ऐसी स्टिक होनी चाहिए, क्योंकि देखो बिफोर मेकअप तो हम अपनी स्किन को और भी अच्छे अच्छे प्राइमर से या और किसी चीज़ से मैटिफाइंग कर सकते हैं, बट आफ्टर मेकअप जैसे होता है ना, मेकअप लगाने के बाद कभी हमारी नोज़ ऑयली हो जाती है, कभी फॉरहेड ऑयली हो जाता है, हो जाता है ना, कभी चिन इतनी इतनी ऑयली लगती है, तो उस टाइम पे स्टिक का हम यूज़ कर सकते हैं।
आ, ये ऐसा भी नहीं है कि इसको लगाने से वहाँ से मेकअप हट जाता है, मेकअप वहाँ से नहीं हटता है और आपकी स्किन भी एकदम से मैटिफाइंग हो जाती है। तो मुझे पर्सनली ये स्टिक काफ़ी पसंद आई है। ये कोई पेड प्रमोशन तो नहीं है, अगर मुझे पसंद नहीं होती ना तब भी मैं आपको बता देती कि ये मुझे उतनी समझ में नहीं आई है, लेकिन मुझे सच में बहुत अच्छी लगी है। तो मुझे लगता है आपको भी इसको ट्राई कर लेना चाहिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका दे दूंगी। वैसे ही आपको हर वेबसाइट पे मिली जाएगी, फिर भी जहाँ से मैंने बाई की है वहाँ का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। सो, अगर आपको आज की ये मेरी वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना गाइस। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। एंड प्लीज़ थोड़ा आप मुझे सपोर्ट दिखाया करो, क्योंकि आप लोग वीडियोस भी नहीं देखते, ना ही आप वीडियोस को लाइक करते हो। तो अगर आप ऐसा करोगे तो मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस कैसे ला पाऊँगी। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करो, चैनल को सब्सक्राइब किया करो एंड जो भी आप फील करते हो कमेंट में मुझे ज़रूर लिख कर दिया करो। So thank you guys, thanks for watching.